कल का दिन गांधी मैदान में नुक्ति पत्रबाटा गिया कल का दिन सभी लोग याद रखेंगे बीपियसी सिच्छक जो बने खास करके अब गाओं गाओं पर्हाने जाएंगे और बाते सभी लोग गाओं सिख्छित होगा गाओं गाओं जाकर पराएंगे हम आपको सुनाते हैं नितीज की वो बाइट जो गांदी मैदान से ऐलान किये लंबे समय के बाद सिछा मंत्री चंदर सेखर ने खुले मंच से क्या कहा तेजस्बी यादब बिहार के भविष को लेकर क्या कर रहे यानि तमाम महागठ वंधन में जिस तरीके से वादे किये ग आपको हम सुनाते हैं निचो कि सीम नितीज ने बिहार को लेकर भविष को लेकर क्या करें तेजस्बी क्या करें चंदर सेखर यानि शिक्षा मंत्री क्या करें जरसुम्य और भी जरुवत पड़ेगा तो जान लिजे कि अभी लोगों को लगना दसी लाग लेकिन हम जितना अलग अलग विभागों का देख रहे हैं तो यहां पर तो बैठे हुए ऐसा विभाग के प्रमुख लोगों को मालूमी है तो इसी लिए वो दस लाग से जाने बहाली होगी कि जाने गिए दसी लाग नहीं दस लाग से मिफ जाने बहाली होगी तो यह सब काम को हम करेंगे हम लोग तो अपना काम करते हैं हमारे सब पत्रिकार मित्र यहां पर मौजूद है तो कभी आप बोलिये या मत बोलिये अपने तरफ रखे रहिए जरूर दिमाग में बात ले तो इसमें तो पते चलेगा आपको सब दे, कि हम लोग और कितना बहाली कर रहे हैं, और हम लोग सारा काम करते हैं, हम लोग दुष्परचाद नहीं करते हैं, हम लोग काम में लगे हुए हैं, और सब लोग पूरे तौर पर पूरा महिनत करते रहते हैं, और सब कुछ काम करते रहते हैं तो हम लोग पी पूरे के पूरे तौर पर सब कुछ कर ही रहे हैं और आप सब लोगों को मालुमी है कि हम सब लोग तो जो भी होगा तो इस पर जो पूरा का पूरा जो हम लोग चाह रहे हैं कि बहुत तीजी से काम हो जाए और आप जानते ही हैं कि हम लोगों ने तो जो भी जो सिक्षकों की बहाली है तो सभी पंचायते में उच्छ प्राथ्विक विद्याले इस्थापित किये गए और इसके लिए 2760 स्कूलों में नए विद्याले भवन और 3530 विद्यालियों के अत्रिक्त क्लास्रूम आदी के निर्मान है तो उन 7,530 करूर रुपे की स्विक्रति दी गई कि आउसमें तुभाई विजय चोधिर जी थे मंत्री अभी तो उनका दिभाग हो गिया है वित्ति भाग ताथ तो अपने बोलिये रहते हैं तो वह भी तेजी से काम बहुत तेजी से वह चीज भी पूरा हो जाया तो कि पिछला बार भी देखिए हम बोल दिये थे इतला बार में जो हो रहा था अरे पिसले दो वहीना पहले तो उसमें भी पाप कर दिये थे वही तेजी से काम उसका भी कर दिजिए ताकि ये काम जो है 7530 करोर रुपे की सुकृति दी गई है उसको भी जल्दी से जल्दी कर दिजिएगा तो जितना भी विद्याले भवन हैं जितने भी विद्याले हैं सब बहुत अच्छे ढंग से हो जाएंगे और एक बात और नहीं जान लिजिए कि 2005 में तरी भी नहीं पता चल गया था कि 12.5% बच्चे विद्याले से बाहर थे तो उसी में हम लोगों ने कर दिया सर्जादे महादली तरण संक्यक थे तो हम लोगों ने तो शुरू किया था टोला सेव का तालिमी मरकज अब उसके चलते अब लगभग 12.5% का काम पूरा हो गया आप तोला सेव का तालिमी मरकज को जो हम काम में लगाया थे अब उसको भी तो इतना हम पैसा दे दिये हैं अब उनसे भी हम अब उमीद करेंगे कि वो लोग भी अब स्कूलों में जाएं तब इतनी संख्या में टीचर्स रहेंगे कि कोई दिक्कत कभी नहोगा नहीं अब सब लोगों को बहुत तेजी से पूरे तोर पर सब काम हो जाएगा यही हम लोगों को चाहते हैं कि इसलिए हर तरह से सब लोगों को पूरा हो और इसलिए अब यहार लोग से वायोग के द्वारा जो काम किया जा रहा है तो अभी हम लोगों ने पिछली बार कुछ महीना पहले ही यह का और कितना तेजी से उन लोगों ने काम किया तो इसलिए तो अब बड़ा तेजी से काम हो रहा है और भी जगह पर जितनी बहाली है सब तरह की बहाली हो रही है तो उनकों भी मैं इस बात के लिए बधाई देता हूं और बाकी जो बचा हुआ है उसको भी जल्दी से जल्दी वो कर लें ताकि तेजी से सब लोगों की बहाली हो जाएं यहीं चाहते हैं तो आप सब लोग आ गये हैं अवाज तो ठंडा है और अभी काफी ठंडा है अपको रात होने जा रहा है इसलिए आज हम ज्यादा क्या बोलेगे हमको तो खुसी है आप लोग सब प्रसंद है न आप खूब पढ़ाएगा ना महिनत कीजिएगा ना हाथ उटा के बताएए के उत्थान में विश्वास रखते हैं बिहार हम आगे बढ़े और देखिए दूसरे राज्यों की लोगों को भी लगबग 15 परसंट के आज पास जो लोग है दूसरे राज से दूसरे देश से नागलेंड हो यूपी हो बंबे हो तमिलाडू हो केरल हो कटर जैसे देश से लोग आ रहे हैं और उनको भी बिहार जो है नौकरी देने का काम कर रहा है तो ये कोई मामली बात नहीं है हम तो इतना ही चाहेंगे कि आप लोगों को जो दाय तुम मिला है जो आप लोगों को रिस्पॉंसिबिलिटी मिली है ये मामली रिस्पॉंसिबिलिटी नहीं है मात के जो भविष्य हैं जो बच्चे हैं उनको आप पढ़ाय लिखाए और आगे बढ़ाने का काम करें हम सब लोग हमेशा मिल करके जो बिहार के हित्वे काम होगा और जो हम लोगों ने कमिटमेंट किया है उसको लगतार पूरा करते रहेंगे और ये आप सब लोग जान रहें बिहार में जो बिहार मॉडल है नितीज जी का जो मॉडल है महागरमदन सरकार का जो मॉडल है क्या मॉडल है पढ़ोगे तो भी नौकरी मिलेगी और खेलोगे मेडल लाओगे तो भी नौकरी आप लोगों को मिलेगा माननी मक्मतीजी के लिए पित्वे हम लोगों ने खेल लीती हम लोगों ने लाने का काम किया और खेल लीती के साथ-साथ जिन बिहार के खिलाडियों ने मेडल लाया है बिहार का नाम रोशन किया है देश का नाम रोशन किया है उनको भी आधिकारी का नौकरी जो है लगबख 70-75 लोगों को हम लोगों ने जो लोगों ने आधिदन दिया स्क्रीनिंग के बाद उन लोगों को नौकरी दी गई तो इस हिसाब से काम होना चाहिए हम लोग तो काम करते रहेंगे और आप सब लोगों पर हमें नाज है कि आप सब लोग अपने मेरिट पर यहाँ अपने प्रतिभाब पर मेहनत करके कितना लोग कैंडल में परता होगा कितना लोग गरीब परिवार का होगा सब लोग अपने मेहनते बलबूते पर यहाँ आए है तो आप सब लोगों को हम शुपकावना देना चाहेंगे लेकिन कुछ पत्रकार हैं दूसरी मानसिक्ता के हैं नकरात्मक सोच रखते हैं उनको ये सब हजब होने वाला नहीं है उनको हम लोग कलम बाट रहे हैं कुछ लोग तलवार बाट रहे हैं आप ही बता हो कलम बाट वा लेकिन ही लोग तो तलवार वालों को प्रचार करते यह प्रचार नहीं करते कि कुछ लोगों ने कहा था कि हर साल दो करोर रोजगार देंगे आज दस साल हो गया 20 करोर रोजगार का क्या हुआ इस पे सवाल नहीं पूछा जाएगा पंदरा रुप लाक रुपे खाते में पंचाज के हमारे जतने तरी नमबर वन पर इस पर चेपा नहीं हो री तोप 3 स्टेच में इंडिया में आज तनी हो री यहां कानून का राज है जो गलत काम करने वाला है उसको स़जा होती है तो यह लोग कहते है कि जंगल राज है बताओ जहाँ नौकरिया मिल रही है जहाँ इतना बड़ा काम हो रहा हूँ जंगराज हो सकता है तो हमको तो इस बात पे इस विशे पे नहीं कहना आप सब लोग सिक्षक है आप सब लोग होश्यार है पढ़े लिके लोग है तो इतना ही हम कह करके हम अपने बात को विराम देंगे क्योंकि थंडा जादा है सब लोगों को लोटा है मानने मुख्वमंती जी को भी जो है आप लोगों के समख बात रखनी है तो इसलिए हम जादा कुछ नहीं कहेंगे लेकिन इतना बड़ा काम हुआ है आज आप लोग खुश है कि नहीं है हाथ उठा के बताइए अरे जो मुष्कान जो खुशिया आपके चेहरे पर है वही मुष्कान उन बच्चों के चेहरे पर भी आना चाहिए लेकिन आप सब लोगों से अपील करेंगे कि सब लोग एक बार जिनोंने मुष्कान आपके चेहरे में नौक्रिया आपको देने का काम किया है बिहार के मुख्य मंत्री जी ने उनके लिए खड़े हो करके एक बार जोड़ार ताली बजाने का काम केजे धन्यवाद करने का काम केजे तो आप सब लोगों को तहें दिल से हम धन्यवाद देते हैं अपनी बात को विराम देते हैं जैहरे जैविया